प्यारे दोस्तों, आपका स्वागत है Diamond Reading चैनल में इंग्लिश सीखने के लिए। इस चैनल में आपको रीडिंग के माध्यम से इंग्लिश सीखने को मिलेगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस वाले भीड़ वाले दौर में दोबारा मुझको खोजना मुश्किल हो जाएगा। तो चलिए बिना देर किए हुए इस कहानी को पढ़ते हैं और इंग्लिश सीखने और समझने की कोशिश करते हैं। इस कहानी का टाइटल है मेरे दोस्तों the little red hen. Little means होता है छोटा, रेड मीन्स होता है लाल, हेन मीन्स होता है मुर्गी। छोटे लाल मुर्गी की कहानी है। इस पिक्चर में भी आप देख करके समझ सकते हैं, ये छोटे लाल रंग की मुर्गी है, इसी की कहानी है। इससे कुछ सीख मिलेगा जीवन का भी। वंस अपन अ टाइम, एक बार की बात है, a little red hen lived on a farm with her friends. इसका हिंदी अनुवाद करने के लिए प्यारे दोस्तों, अगर हिंदी में ट्रांसफर करना है तो आपको रूल याद रखना पड़ेगा। सब्जेक्ट पहले चुनेंगे, उसके बाद ऑब्जेक्ट और लास्ट में वर्ब। तो चलिए सबसे पहले सब्जेक्ट को चुनते हैं। ए लिटिल रेड हैन, एक छोटे लाल रंग की मुर्गी, फ्रेंड यानी दोस्तों, हर फ्रेंड अपने दोस्तों, अपने दोस्तों के साथ ए फार्म, एक फार्म पर रहता था। क्या करता था? एक छोटे लाल रंग की मुर्गी जो है अपने दोस्तों के साथ, यानी वो हर अपने दोस्तों के साथ एक फार्म पर रहता था। ए डॉग, उनका दोस्त कौन कौन था प्यारे दोस्तों? ए डॉग एक कुत्ता, ए डक एक बत्तख एंड ए कैट एक बिल्ली। यहाँ आप देख सकते हैं एक बिल्ली, एक बत्तख और एक कुत्ता, ये तीनों इनके मित्र था। While her friends pass their time lazily, while माने होता है जबकि, हर फ्रेंड उनका दोस्त, उसका दोस्त आलसी, आलसी से, आलसी में, लेजली मीन्स होता है आलसी में अपना टाइम गुजारता था, पास्ट यानी गुजारता था। The little red hen work hard, क्या करता था? द लिटिल रेड हैन, छोटे लाल रंग की मुर्गी, वर्क हार्ड कड़ी मेहनत करता था। शी आस्क्ड हर फ्रेंड्स, वह अपने दोस्त से कहा, टू तुम भी, टू मीन्स यहाँ पर क्या होगा दोस्तों, तुम भी, टू वर्क काम करो, एंड हेल्प हर और उसे सहायता करो। क्या बोला मुर्गी कि मुझे सहायता करो और काम करो तुम। But they never listen to her wise words, क्या किया? बट लेकिन, दे वे हर वाइज वर्ड्स, उसके जो है बुद्धिमत्ता वाले बात को कभी नहीं सुना। नेवर लिसन, क्या किया, लेकिन वे कभी नहीं उनके वाइज वर्ड को यानी बुद्धिमत्ता वाले वर्ड को कभी नहीं सुना। वन ब्राइट, एक उज्जवल, ब्राइट मीन उज्जवल, एक उज्जवल सन्नी मॉर्निंग, धूप वाला सुबह, the little red hen was scratching the ground for food when she found a grain of corn. क्या किया दोस्तों, द लिटिल रेड यानी लाल रंग की जो मुर्गी क्या कर रही थी, फूड, फूड भोजन के लिए ग्राउंड द स्क्रैचिंग, क्या कर रही थी, जमीन को स्क्रैच कर रही थी, खोद रही थी। वेन, तब, she found a grain of corn, तब क्या है, जब वेन बीच में लगा रहता है उसका तब होगा, तब क्या किए, सी यानी वह एक, एक ए ग्रेन ऑफ कॉर्न, एक मकई के दाने अनाज, फाउंड यानी पाए। सडनली अचानक, शी हैड एन आइडिया, वह या उसे एक आइडिया था या आया। She planted the grain of corn, she, she यानी वह क्या किया, planted the grain of corn यानी कि मकई के अनाज का दाने का प्लांटेड किया, क्या किया, पौधा रोप दिया। व्हेन इट ग्रू, जब वह बड़ा हुआ, she took it to the miller, she took यानी ले गया, सी वह मिलर यानी कि मिल वाले के पास, चक्की मिल वाले के पास इसे ले गया। The miller gave her a bag of corn flour in return. क्या किया, द मिलर यानी मिल वाला, चक्की वाला, वापसी में, रिटर्न यानी वापसी में corn flour of a bag, एक बैग जो कॉर्न फ्लावर यानी कि मकई के आटे का एक बैग उसे दिया। She came home and made a bowl of soap all for herself. क्या किया, सी वह केम होम, वह जो है घर आया, के मन आया, and made a bowl of soap all for us. क्या किया, वह जो है हर सेल्फ खुद अपने लिए सभी सोप, सभी जो है सोप, एक कटोरा भरा सोप, क्या है, ए बॉल ऑफ सोप, एक कटोरा भरा सोप बनाया। वो अपने लिए, खुद अपने लिए क्या किया, एक कटोरा भरा सोप, सोप होता है उसको बनाया।
And as she enjoyed the soup, जैसे वह सूप का एंजॉय ले रहा था, खा रहा था, her friend sat around her with their hungry, क्या किया, हर फ्रेंड्स उसका दोस्त जो था, बत्तख, कुत्ता और बिल्ली, sat around her with their hungry, अपने पेटे, भूखे पेट के साथ क्या हुआ, उसके अराउंड, उसके चारों तरफ बैठ गए, अराउंड में चारों तरफ बैठ गए। एंड क्रोकिंग स्टोमक, और खाली पेट या पेट को हंसलाते हुए, they promise never to be lazy, वे वादा किए, दे, दे यानी वे आलसी टू बी होने का कभी नहीं वादा किए। वे क्या वादा किए, आलसी कभी नहीं होने का वादा किए। इस कहानी का मोरल क्या है प्यारे दोस्तों, there are no gains without pains, यानी कि there are no gains without pain, यानी कि बिना पेन का, विदाउट पेन, बिना दर्द का नो गेन्स, कोई फायदा नहीं होता, लाभ होता है। बिना दर्द का कोई मीठा फल नहीं मिलता है, यानी कोई फायदा, गेन माने लाभ नहीं होता, बिना दर्द का कोई लाभ नहीं होता है। देयर शुरू में रहता है तो इसका कोई अर्थ नहीं होता है। Thanks for watching dear friends.